हेलो फ्रेंड्स, तो जैसा कि त्योहारों का सीज़न आ रहा है तो घर वालों की मिठाइयों की क्रेविंग भी बढ़ती ही जा रही है और त्योहारों में घर घर में मिठाई ना बने ऐसा हो नहीं सकता है। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही सरल तरीके से बनने वाली खोए की रेसिपी। खोए से भी बहुत सारी मिठाइयाँ बनाई जाती हैं हर घर में। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं इस बहुत ही सरल रेसिपी को। तो khoya बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है 3 लीटर दूध और इसको मैंने हाई फ्लेम पर चढ़ा दिया है। और ये जो दूध है वो पैकेट वाला नहीं है, सिंपल घर पे जो दूध आता है गाय का, बस वही वाला दूध है। तो इसको हम एक उबाल आने तक फ्लेम को हाई रखेंगे। जैसे ही ये इसमें उबाल आ जाए फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसी तरह से इसे चलाते हुए हम पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में इसे हमें चलाते रहना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम किनारों को खुरचते हुए इसे चलाते हुए पका लेंगे। फ्लेम को आप मीडियम हाई कर सकते हैं, पर ध्यान रखें कि दूध नीचे ना गिरे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो दूध है वो उबलकर बिल्कुल आधा हो चुका है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो हम इसे खुरचते हुए अच्छे से चला लेंगे और ये जो हमारा khoya है वो ऑलमोस्ट बनने के प्रोसेस में है। तो इस स्टेज पर हमें इसे लगातार चलाना होगा क्योंकि जो khoya है वो तले में चिपक सकता है। तो इस तरह से लगातार चलाते हुए चारों तरफ से खुरचते हुए हम इसे और पका लेंगे। तो आप यहाँ पर पैकेट वाला दूध ना लेकर भी जो आपके घर में सिंपल दूध आता है आप उससे भी khoya बना सकती हैं। बस khoya बनाते समय हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हम जो बर्तन लेंगे उसका जो तला हो वो भारी हो। पतले तले में जो khoya है वो चिपक जाता है और उसका टेस्ट बिगड़ जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो khoya है वो अच्छे से बन रहा है और यहाँ पर हमें इसे लगातार चलाना है, नहीं तो जो khoya है वो चिपक जाएगा तले में। तो इस तरह से हम लगातार चलाते हुए यहाँ पर फ्लेम को हम कर देंगे मीडियम और इसे लगातार चलाते रहेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो khoya है वो ऑलमोस्ट बन चुका है और ये देखिए कितना दानेदार बना है। तो आप घर पर के दूध से भी इसे बना सकते हैं और इसे हमें लगातार चलाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा khoya है वो साइड को छोड़ने लगा है। तो ये साइन है कि हमारा khoya जो है वो रेडी है। तो अब इस स्टेज पर हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ और अभी भी हम इस खोए को चलाते रहेंगे क्योंकि हमारा जो कढ़ाई है वो गर्म है।
तो इस तरह से हम चलाते रहेंगे और उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। और आप इसे फ्रिज में रख के 3 से 4 दिन तक इसे मिठाइयाँ बना सकती हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये रेडी है हमारे घर के सिंपल दूध से बने दानेदार khoya. इसको बनाना बहुत ही आसान, बस हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है कि हमें जो बर्तन लेना है वो भारी तले का लेना है। और शुरू में तो हम दूध को बीच बीच में चलाते रहेंगे, पर लास्ट में जब हमारा जो दूध वो गाढ़ा होने लगेगा तो उसे हमें लगातार चलाना है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो एक लाइक दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर लें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।